हाँ तो भैया जी welcome back to the channel. तो भाई अगर आप कोई भी सिम यूज़ कर रहे हो, चाहे जियो, वोडाफोन, एयरटेल या फिर बीएसएनएल का सिम यूज़ कर रहे हो, पर आपका इंटरनेट इतना ज़्यादा स्लो चल रहा है कि आप कोई भी काम ढंग से नहीं कर पा रहे हो, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना। यहाँ पर मैं आपको सारे सिम की सिर्फ एक ही सेटिंग बताऊंगा, जिस सेटिंग को करने के बाद आपका इंटरनेट डायरेक्टली बूस्ट करने लगेगा, पंद्रह गुना तक ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। तो कृपया करके आप इस वीडियो को बिना स्किप करे लास्ट तक वॉच करिए। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो, इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को यहाँ से शुरू करते हैं। हाँ तो भाई इस एपीएन को सेट करने के लिए आपको आना होगा सबसे पहले अपने फोन पर। आने के बाद अपने फोन की सेटिंग को ओपन कीजिए। Then उसके बाद आपको दिख जाएगा SIM cards and mobile networks का ऑप्शन, तो इसके ऊपर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जो भी सिम सिलेक्ट करना है उसको सिलेक्ट कीजिए। मेरा यहाँ पर एयरटेल है तो मैं एयरटेल सिलेक्ट करूंगा। सिलेक्ट करने के बाद आपको दिख जाएगा एक्सेस पॉइंट नेम्स का ऑप्शन, तो इसके ऊपर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ आप देख सकते हो प्लस का आइकॉन, न्यू एपीएन लिखा हुआ यहाँ पर एक साइन दिख जाएगा, तो इसके ऊपर टैप कीजिए। टैप करते ही आपको लेके आ जाएगा एडिट एक्सेस पॉइंट पर। और फर्स्ट ऑफ ऑल आप देख सकते हो नेम का ऑप्शन दिख रहा होगा आपको, तो यहाँ पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है एस कैपिटल लेटर में, P double E D small letter में, एक स्पेस लगा के यहाँ पर बी कैपिटल लेटर में और टी स्मॉल लेटर में और एक स्पेस लगाना है। फिर आपको लिखना है यहाँ पर फाइव जी, फाइव का जो जी होगा वो कैपिटल लेटर में होगा, और एक स्पेस लगा के आपको यहाँ पर आर कैपिटल लेटर में, E C A double L small letter में, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा है speed bot five G recall, same to same आपको लिखना है। Then उसके बाद ओके कर दीजिए। सेकंड पर आपको दिख जाएगा एपीएन का ऑप्शन, तो यहाँ पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है फाइव जी स्मॉल लेटर में, then उसके बाद आपको यहाँ पर जेड ई एन एक ही साथ लिखना है, कोई भी स्पेस नहीं है, तो आपको यहाँ पर टू लगा देना है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो फाइव जी जेन टू सभी स्मॉल लेटर में मैंने लिखा है एक साथ, सेम टू सेम आपको यहाँ पर लिख के ओके कर देना है। यूजर नेम पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है फाइव जी, फाइव का जो जी होगा वो कैपिटल लेटर में, और आपको एक डॉट लगाना है। फिर आपको यहाँ पर लिखना है, अगर आप कोई भी सिम यूज कर रहे हो, वोडाफोन, एयरटेल, बीएसएनएल या फिर जियो, तो आपको यहाँ पर स्मॉल लेटर में उसी सिम का नाम लिखना है। जैसे कि मेरा यहाँ पर एयरटेल सिम है तो मैं एयरटेल स्मॉल लेटर में लिखूंगा। Then उसके बाद विदाउट एनी स्पेस आपको यहाँ पर लिखना है एच ई एक्स। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा है five G dot Airtel H E X. ठीक है, तो हेक्स यहाँ पर लिखा है मैंने, सेम टू सेम आपको यूजर नेम पर लिखना है। आपको यहाँ पर लिखने के बाद ओके कर देना है। आपको नीचे की तरफ आना है। आने के बाद दिख जाएगा सर्वर का ऑप्शन, तो इसके ऊपर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है W W W dot G double O G L E dot C O M. ठीक है, तो यहाँ पर गूगल का सर्वर यूज करेंगे। Then उसके बाद ओके कर दीजिए। आपको डायरेक्ट नीचे की तरफ आना है। आने के बाद यहाँ पर आपको दिख जाएगा ऑथेंटिकेशन टाइप का ऑप्शन, तो इसके ऊपर क्लिक कीजिए। आपको सेकंड वाला ऑप्शन पी ए पी इसको सिलेक्ट करना है। एपीएन टाइप आपको चेना नहीं है, आपको आना है एपीएन प्रोटोकॉल पर। आने के बाद I P V four slash I P V six APN roaming protocol आपको same I P V four slash I P V six. हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग आता है वीआरआर, तो इसको सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करने के बाद आपको सबसे पहले अनस्पेसिफाइड को अनटिक करना है, उसके बाद एलटीई को सिलेक्ट कीजिए। Then उसके बाद H S U P A को सिलेक्ट करना है। Then उसके बाद आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है H S D P A.
और आपको जीपीआरएस उसके नीचे आपको दिख जाएगा E H R P D, तो इसको सिलेक्ट करना है और आपको यहाँ पर E B D O dash B, ठीक है, तो यहाँ पर इसको भी सिलेक्ट करना है। देख सकते हो आप यहाँ पर इन सभी को सिलेक्ट करने के बाद आपको ओके करना है। ओके करने के बाद आपको यहाँ पर देख सकते हो हमारा जो न्यू एपीएन है वो बन चुका है। तो अभी मोर के ऑप्शन पर टैप कीजिए, इसको सेव कीजिए। सेव करने के बाद आप देख सकते हो हमारा जो न्यू एपीएन है वो नीचे की तरफ आ चुका है, स्पीड बोर्ड फाइव जी रिकॉल, तो इसको सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करने के बाद अपने डाटा अगर ऑन है तो इसको तुरंत ही ऑफ कर दीजिए और अपने फोन को एक बार रिबूट कीजिए। उसके बाद अपने फोन को ऑन कीजिए, फिर देखिए कि आपका डाटा ऑन करके इंटरनेट स्पीड कितना ज्यादा इंक्रीज हो चुका है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफी ज्यादा हेल्पफुल लगा होगा। अगर इन्फॉर्मेटिव लगा हो ये वीडियो तो प्लीज यार वीडियो को एक लाइक करना और चैनल पर न्यू हो इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, जय हिंद।